दर्शकों, मई का मास शुरू होने जा रहा है तो हम सबके मन में ये जिज्ञासा रहती है कि ये महीना हमारे लिए कैसा रहने वाला है, कैसा हमारे जीवन पर इसका प्रभाव पड़ेगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनने जा रही है। हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं आचार्य पूजा। हमारी मासिक राशि फलादेश में हमने अब तक आपको आठ राशियों के बारे में विभिन्न विभिन्न श्रृंखला में बताया। आज की श्रृंखला में चर्चा करेंगे धनु राशि के जातकों के लिए, उनके लिए मई का महीना कैसे रहने वाला है, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनने जा रही है उसके आधार पर ये किस प्रकार का आपके जीवन पर प्रभाव डालेगी। तो पहले ग्रह गोचर की स्थिति समझ लेते हैं। लग्नेश जो बृहस्पति है आपके पंचम भाव में राहु सूर्य बुध के साथ युति बनाकर गोचर कर रहे हैं। शुक्र आपके सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे दो मई को। इसके अलावा यहीं से सप्तम भाव से मंगल आपके अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे दस मई को। पंद्रह मई को बुध मार्गी होंगे और साथ ही पंद्रह मई को सूर्य आपके छठे भाव में प्रवेश करेंगे। तीस मई को जो शुक्र है आपके अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे, मंगल के साथ युति बनाएंगे। तो ये कुछ ग्रह गोचर की स्थिति बन रही है। आप इसी आधार पर हम समझेंगे कि ये आपके जीवन पर किस प्रकार का प्रभाव डालेगी। शुरुआत करेंगे आपके स्वास्थ्य की। <clears throat> तो स्वास्थ्य की बात करें तो मई का महीना आपके लिए समान रहने वाला है। कुछ छोटी मोटी समस्याएं को छोड़कर कुल मिला के ये महीना आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। षष्ठे शुक्र का सप्तम भाव में प्रवेश करके आपके लगन में दृष्टि डालना छोटी मोटी समस्या तो दे सकता है, और खासकर आपके लग्ने जो है अभी गुरु चंडाल योग में है, राहु के साथ पंचम भाव में, तो छोटी मोटी समस्या जैसे आपको पाचन से संबंधी समस्या या अपचन से संबंधित समस्या, लीवर से संबंधित समस्या हो सकती है, तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना होगा। <clears throat> लेकिन कुल मिला के हम कहें तो मई का महीना आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी बेहतर रहने वाला है, लेकिन फिर भी आपको लापरवाही नहीं करनी, अपने खान पान का विशेष ध्यान रखना है। दर्शकों, बात कर लेते हैं अब आपकी शिक्षा और करियर की। मई का महीना में ये कैसे रहने वाला है। तो पंचम भाव में चार ग्रह की युति अच्छा खासा परिणाम आपको देगी, लेकिन आपको अति आत्मविश्वासी होने से बचना है। कुछ अवरोध आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि जैसे लग्नेश मैंने बताया गुरु चंडाल योग में है, साथ ही सूर्य राहु के साथ ग्रहण योग में है, तो बहुत संघर्ष तो है लेकिन सफलता भी आपको ज़रूर मिलेगी। कैंपस प्लेसमेंट में आपको अच्छी खासी सफलता देखने को मिलेगी, लेकिन उसके लिए संघर्ष आपको काफ़ी करना पड़ सकता है। इसके अलावा प्रतियोगिता की तैयारी में आपको निश्चित सफलता मिलेगी। जैसे आप तैयारी करेंगे, जितनी भी मेहनत आप डालेंगे अनुसार उसके अनुसार आपको परिणाम ज़रूर मिलेगा, सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपके आप जैसे मैंने बताया कि आत्मा आत्मविश्वास बना के रखें, लेकिन अति आत्मविश्वासी होने से आपको बचना होगा। इसके अलावा करियर की शुरुआत आपकी काफ़ी बेहतर रहने वाली है। खासकर आप जो भी समस्या अब तक आपको अपने एडजस्टमेंट में आप दे, देख रहे हैं उसमें काफ़ी कमी आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा आपकी अपेक्षा अनुसार आपको प्लेसमेंट मिलेगी और जिसमें आपकी जो भी प्रोफाइल आपको मैच करती है वैसे ही आपको मिलेगी, यानी आपके स्किल के आधार पर आपको प्लेसमेंट मिलेगी।
कुल मिला के तो आप करियर के लिए काफ़ी बेहतर रहने वाला है मई का महीना, लेकिन जैसे मैंने बताया आपको फोकस बना के रखना है, धैर्य बना के चलना है। संघर्ष और भागदौड़ है लेकिन विजय आपकी निश्चित है, ये आप मानकर चलें। जो धनु राशि के जातक हैं उनके लिए कार्यक्षेत्र और व्यवसाय कैसे रहने वाला है मई के महीने में, तो दशमेश का पंचम भाव में वक्री होकर अन्य ग्रहों के साथ युति बनाना, जिसमें राहु, सूर्य और बृहस्पति है, कुछ अच्छी स्थिति भी दे रहा है। साथ ही कुछ वक्री के कारण आप देखेंगे कुछ काम आपको बार बार करने पड़ रहे हैं जिसमें आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, एक बार में बिल्कुल भी तो मिलेगी नहीं। पंद्रह मई के बाद हालांकि स्थिति में काफ़ी आपको सुधार देखने को मिलेगा, लेकिन तब तक आपको धैर्य बना के रखना है। इसके अलावा नई नौकरी के लिए आपको सकारात्मक रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। प्रमोशन के लिए रास्ता आसान नहीं है क्योंकि उसके कारण के, क्योंकि केतु का आपके जो दश एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं तो स्थिति को काफ़ी नाजुक बना के रखा हुआ है। आपकी जितनी भी मेहनत है सब बेकार जा रही है, आपको ऐसा प्रतीत हो सकता है, जिसके कारण आपका मन नीरसता की तरफ जा सकता है। तो आपको धैर्य बना के रखना है, कुछ इंतज़ार करना है और आपको ये मान के चलना है कि आपने जो भी किया, आपकी मेहनत करी है, आपका उसका फल और उचित परिणाम ज़रूर देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप व्यवसाय की बात करें तो कुछ अच्छा आइडिया या कुछ नया आइडिया सोचेंगे, खासकर जब शुक्र आपके सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे तो आप कुछ क्रिएटिव आइडिया आप इंट्रोड्यूस करेंगे अपने बिजनेस में। इसके अलावा कोई भी अटका हुआ काम अब तक आपको जो समस्या दे रहा था उसमें काफ़ी कमी आपको देखने को मिलेगी। आपको बस अति आत्मविश्वासी होने से बचना है, साथ ही कुछ अवरोध भी आपको देखने को मिल सकता है लेकिन वो शीघ्र दूर हो जाएगा। अपनी एकाग्रता बना के रखें। साथ ही आपके जो पार्टनर के साथ, साझेदार के साथ जो भी आपके जो मत, मत, मतभेद था उसमें भी काफ़ी कमी आपको देखने को मिलेगी। दर्शकों, अब बात करेंगे आपके प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के लिए धनु राशि के जातकों के लिए मई का महीना कैसे रहने वाला है। तो प्रेम संबंध की बात करें तो काफ़ी आप शंकित और भ्रमित की स्थिति में आ रहे हैं। आप इसी कारण कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। खासकर आपको अपने संबंध में इस प्रकार का अनुभव हो रहा है कि आपका जो भी प्रयास है वो एक तरफा है। विश्वास की कमी के कारण संबंध के टूटने की काफ़ी कगार है और हो सकता है आपका मन उच्चाटन की तरफ जा रहा है, आपका मन कर रहा है कि आपको इसे विच्छेद हो जाए, यानी कि आपको संबंध विच्छेद करने का काफ़ी मन कर रहा है, क्योंकि ये केतु के कारण है और अन्य चार ग्रह की युति आपके पंचम भाव में है, जिसके कारण आपकी मति जो है भ्रमित हो रही है। इसके अलावा आपको अपने विवाह के लिए कुछ समस्या देखने को मिल सकती है, लेकिन अंततः आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। कोई विवाह का प्रस्ताव भी आपको मिल सकता है, खासकर पंद्रह मई के बाद। इसके अलावा अगर हम विवाहित दंपत्ति की बात करें तो आप शुक्र की स्थिति जो उपस्थिति आपके सप्तम भाव में बहुत अच्छी रहेगी आपके रिलेशनशिप के लिए, आपके आपके संबंध के लिए, आपके अपने संबंध में मधुरता और प्रांगणता और प्रेम की वृद्धि देखेंगे। साथ ही एक दूसरे पर विश्वास का और भी मजबूत होगा। लेकिन ससुराल पक्ष से कुछ समस्या होगी, लेकिन ये आपके जीवन पर कोई भी विपरीत प्रभाव नहीं डाल पाएगी। इसका मतलब आपका संबंध काफ़ी मजबूत रहेगा। संतान पक्ष से आपको अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। साथ ही संतान प्राप्ति के भी मार्ग आपके खुलेंगे, आपको इसमें सफलता प्राप्त होगी। मैं कुछ उपाय बताऊंगी, अगर आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ प्राप्त होगा। आपको बुधवार को गाय को हरा चारा ये भोजन कराना है। इसके अलावा ओम गंग गणपति का एक सौ आठ बार निरंतर जाप करना है, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में सुख शांति बनी रहे और आपकी बाधा दूर हो। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। हरे कृष्णा।